चौदहवां पाठ, पृष्ठ संख्या उन्यासी से तिरासी तक। कविता है, पानी और धूप। अभी अभी थी धूप, बरसने लगा कहाँ से यह पानी? किसने फोड़ घड़े बादल के की है इतनी शैतानी? सूरज ने क्यों बंद कर लिया अपने घर का दरवाज़ा? उसकी माँ ने भी क्या उसको बुला लिया कहकर आजा? ज़ोर ज़ोर से गरज रहे हैं, बादल हैं किसके काका? किसको डांट रहे हैं, किसने कहना नहीं सुना माँ का? बिजली के आँगन में अम्मा चलती है कितनी तलवार, कैसी चमक रही है फिर भी क्यों खाली जाते हैं वार? क्या अब तक तलवार चलाना माँ वे सीख नहीं पाए? इसीलिए क्या आज सीखने आसमान पर हैं आए? एक बार भी माँ यदि मुझको बिजली के घर जाने दो, उसके बच्चों को तलवार चलाना सिखला आने दो। खुश होकर तब बिजली देगी मुझे चमकती सी तलवार, तब माँ कोई कर न सकेगा अपने ऊपर अत्याचार। पुलिसमैन अपने काका को फिर न पकड़ने आएँगे, देखेंगे तलवार दूर से ही वे सब डर जाएँगे। अगर चाहती हो माँ काका जाएँ अब न जेल खाना, तो फिर बिजली के घर मुझको तुम जल्दी से पहुंचाना। काका जेल न जाएँगे अब, तुझे मंगा दूँगी तलवार, पर बिजली के घर जाने का अब मत करना कभी विचार। कवयित्री हैं सुभद्रा कुमारी चौहान। अभ्यास। शब्दार्थ। शैतानी अर्थात शरारत, अत्याचार अर्थात जुल्म, वार अर्थात चोट करना या प्रहार, काका अर्थात चाचा। एक, सही शब्द चुनकर वाक्य पूरा करो। ये शब्द हैं कहाँ से, किसने, क्यों, क्या, किसके, किसको। क, सूरज ने रिक्त स्थान बंद कर दिया अपने घर का दरवाज़ा। ख, बादल है रिक्त स्थान काका।
ग। बरसने लगा रिक्त स्थान, यह पानी। घ। रिक्त स्थान, फोड़ घड़े बादल के की है इतनी शैतानी। ंग। रिक्त स्थान, डांट रहे हैं रिक्त स्थान, कहना नहीं सुना माँ का। दो, इन पंक्तियों से बारिश के बारे में क्या पता चलता है? नमूना है, सूरज की माँ ने उसको बुला लिया। ऐसा लगता है कि आसमान में सूरज नज़र नहीं आ रहा होगा। क, सूरज ने अपने घर का दरवाज़ा बंद कर लिया। ख, काका किसी को ज़ोर ज़ोर से डांट रहे हैं। ग, आँगन में तलवार चल रही है। तीन, कविता में ढूंढो। क, किन पंक्तियों से पता चलता है कि इस कविता में माँ बेटी या माँ बेटे के बीच बातचीत हो रही है? ख, यह कविता आज़ादी मिलने से पहले के समय में लिखी गई थी। उस समय हमारे देश पर अंग्रेज़ों का राज था। किन पंक्तियों से पता चलता है कि लड़का या लड़की के काका स्वतंत्रता सेनानी थे? चार, रिक्त स्थान भरो। नमूना, काका जेल न जाएँगे अब अब मत करना कभी विचार। माँ वे सीख नहीं पाए। न, मत और नहीं का इस्तेमाल किसी काम के मनाही के लिए किया गया है। तुम इन वाक्यों में न, मत, मना और नहीं भरो। क, तुम वहाँ रिक्त स्थान जाओ। ख, परीक्षा में रिक्त स्थान तो रामू फेल हुआ, रिक्त स्थान ही असलम। ग, मुझे इस प्रश्न का उत्तर रिक्त स्थान पता। घ, माँ ने मुझे छत पर जाने से रिक्त स्थान किया है। पाँच, कविता के अनुसार क, सूरज को उसकी माँ ने क्यों बुला लिया? ख, बादल काका ज़ोर ज़ोर से क्यों डांट रहे हैं? ग, बिजली के बच्चों के वार खाली क्यों जा रहे हैं? घ, लड़की बिजली के घर क्यों जाना चाहती है? ङ, बिजली के घर में तलवार चलाना कौन सीख रहा है? छह, पता करो। क, कुछ ऐसे देशभक्तों के नाम पता करके लिखो जो बचपन से ही आज़ादी की लड़ाई में कूद पड़े थे। ख, जब बच्ची अपनी माँ से ये सब बातें कर रही थी, उस समय का आसमान और मौसम कैसा रहा होगा? अपनी कल्पना से बताओ। संकेत हैं धूप, सूरज, बादल, धरती, बिजली, लोगों की परेशानियाँ आदि। ग, कविता में आया है कि सूरज की माँ ने उसे घर के भीतर बुला लिया। पता करो कि क्या सूरज की भी माँ होती होगी। सात, आज़ादी की बात। तब माँ कोई कर न सकेगा अपने ऊपर अत्याचार। कविता की इस पंक्ति में किस अत्याचार की बात की जा रही है? वे किस तरह के अत्याचार करते थे? आठ, घर की बात। बिजली के आँगन में अम्मा, इसमें जो आँगन है वह घर के बाहर के हिस्से को कहा गया है। घर के इन भागों को तुम अपनी भाषा में क्या कहते हो? कमरा, रसोई, बरामदा, छत, बैठक, जीना, स्नानघर, शौचालय। नौ, कविता बनाओ। यहाँ कविता में से कुछ पंक्तियाँ दी गई हैं। कविता की अगली पंक्तियाँ स्वयं बनाओ। ध्यान रखो, कविता में से देखकर नहीं लिखना। नमूना है, ज़ोर ज़ोर से गरज रहे हैं, तड़ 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 बरस रहे हैं। क, तब माँ कोई कर न सकेगा। ख, बिजली के आँगन में अम्मा। ग, किसने फोड़ घड़े बादल के।